10 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि अष्टमी है और आज का वार है सोमवार। आज श्रावण का प्रथम सोमवार होने से बहुत ही विशेष साधन भजन का दिन है। आज के नक्षत्र की बात करें तो रेवती नक्षत्र शाम छह बज के उनसठ मिनट तक है, आगे अश्विनी नक्षत्र है। योग अतिगंड है दोपहर बारह बज के बत्तीस मिनट तक, आगे सुकर्मा योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन जहां दोपहर बारह बज के बत्तीस मिनट तक कोई विशेष शुभ नहीं है सांसारिक कार्यों के लिए, वहीं बाद में ये अच्छे परिणाम, अच्छे फल देने लगेगा। करण कौलव है शाम छह बज के पैंतालीस मिनट तक, आगे तैतिल करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के तीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य शुरू नहीं करते हैं, लंबी यात्रा पे बिल्कुल नहीं निकलना चाहिए क्योंकि ये सुबह साढ़े सात से नौ बजे आ रहा है। तो इसमें भगवती का स्मरण करें, महाकाल का स्मरण करें तो यही राहु काल आपके लिए योग कारक बन जाता है क्योंकि इस राहु काल में भगवती का स्मरण राहु की पीड़ा से मुक्ति दिलवाता है। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट से दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट, फिर एक बज के उनचास मिनट, दोपहर बाद तीन बज के चालीस मिनट और चार बज के पैंतीस मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पूर्व दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है, तो उसका परिहार करके निकले। परिहार बहुत सरल है, पूर्व की ओर मुख कीजिए, सामने एक दर्पण रखिए, उसमें अपना मुख देखकर पीछे चलिए पांच कदम। और जब ये सारी प्रक्रिया आप करें तो अपने हृदय में अपने इष्ट या भगवान श्री राम का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें, फिर इस दिशा की यात्रा करें। तो ऐसा करेंगे, यात्रा मंगल में शुभ, सुरक्षित और सिद्धिप्रद हो जाती है, इसमें कोई संदेह नहीं। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बजे से लेकर सुबह दस बज के चालीस मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के पंद्रह मिनट से लेकर शाम सात बज के पंद्रह मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है, तो अच्छे एफर्ट्स करें तो इन दोनों समय का ध्यान रखते हुए करें तो आपको फल ज्यादा अच्छे मिलेंगे, सफल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों मीन है, शाम छह बज के उनसठ मिनट तक आगे चंद्रमा मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों को आज किसी बड़े निवेश से बचना चाहिए। कोई इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे थे तो रुक जाइए। वृष राशि वालों के लिए आज बहुत ही अच्छा दिन है, पैसा, सम्मान, यश सब कुछ प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। मिथुन राशि वालों को कार्यालय में होगी प्रशंसा प्राप्त, यानी आपको एप्रिसिएशन मिलेगी, हो सकता है प्रमोशन के चांसेस भी मिले। कर्क राशि वालों को भाग्य देगा बहुत बड़ा अवसर और सिंह राशि वालों के लिए सावधानी बनाए रखने का दिन है। और कन्या राशि वाले अपने वैवाहिक जीवन के विवाद आज सुलझा सकते हैं।
तुला राशि वाले ननिहाल पक्ष से होते दिख रहे हैं लाभान्वित और वृश्चिक राशि वालों को संतान से संबंधित शुभ समाचार प्राप्त होंगे। ऐसे ही धनु राशि वालों को प्रॉपर्टी खरीदने के योग बनेंगे, विचार भी आएंगे और मकर राशि वालों को मिलेगा बहुत ही जबरदस्त समर्थन अपने आसपास के लोगों से। और कुंभ राशि वालों के पुराने इन्वेस्टमेंट उन्हें दे सकते हैं आज कोई बड़ा लाभ। और मीन राशि वालों को आज आत्मविश्वास से भरा रहेगा दिन, जो भी आप करेंगे उसकी आपको अच्छी प्रशंसा भी मिलेगी। दर्शकों, अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, हितोपदेश में एक सूक्ति है जो कुछ इस प्रकार है कि व्रजंतीना निर्वर्तन्ते स्रोतांसि सरिताम यथा आयुरादाय मृत्यानाम तथा रात्रि हनि सदा। इसका अर्थ यह है कि जैसे नदियों का बहाव आगे ही जाता है, यानी नदियों का जो पानी है उसकी डायरेक्शन एक तरफ रहती है और वो आगे आगे बढ़ता है, कभी भी पीछे नहीं लौटता। ठीक इसी प्रकार से रात और दिन मनुष्यों की जो आयु है वो अग्रगामी रहती है। मनुष्य की आयु बढ़ती रहती है, बच्चा जो है वो बड़ा होता है, युवा होता है, वो वृद्ध होता है और अंत में मृत्यु को प्राप्त होता है। ऐसी कोई स्थिति नहीं है कि आयु पीछे की ओर लौटने लगे। इसलिए अपने पृथ्वी पर आने के मानव जीवन के उद्देश्य को पूरा करने में आप पूरे मनोयोग से लगें और इसे पूरा भी करें। शास्त्र के अनुसार मनुष्य के जीवन के चार पुरुषार्थ या कहें कि चार प्रकार के कर्तव्य है। एक है धर्म, दूसरा अर्थ, तीसरा काम और मोक्ष। तो अपने नियत कर्तव्यों का पालन, जो आपकी ड्यूटीज है उनको काम को, अपनी जो जॉब है या अपनी जिम्मेदारी है उनका पालन करना, अपनी कुल परंपरा और अपने पंथ अनुसार ईश्वर की प्राप्ति का प्रयास करना, ये धर्म है। और धर्मानुसार आचरण करते हुए धन अर्जित करना, ये अर्थ है। और इस अर्थ का उपभोग करते हुए गृहस्थ धर्म का पालन करते हुए संतान उत्पन्न करना, ये काम है। और इन सभी पड़ावों के बाद में हमारा कर्तव्य ये है कि हम मोह से परे होते जाएं, संबंधों, भोग, धन, माया सबसे स्वयं को धीरे धीरे बंधन मुक्त करते जाएं, जिससे हमारा मोह का क्षय हो, उसे कहते हैं मोक्ष। तो आज की ज्ञान चर्चा का सार ये है कि हम अपने उत्तरदायित्व को जो प्रकृति ने, परमात्मा ने हमें दिया है, इसे समझें और इसका पालन करें। अब करते हैं चर्चा उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से, कॉन्फिडेंस के साथ अग्रसर होते हैं। जिनकी जन्म पत्रिका में चंद्र ग्रह निर्बल हो, पाप पीड़ित हो या विपरीत दशा से आपको परेशान किए हुए हो, या फिर वो लोग जो डिप्रेशन, एंजाइटी से जूझ रहे हो, या फिर अत्यंत ही भावुकता के कारण अनेक प्रकार के रोगों की ओर बढ़ रहे हैं। बहुत ज़्यादा इमोशनल जब होता है कोई व्यक्ति तो उसे हर चीज़ हर्ट करती है और इस तरह के हार्मोन्स बनते हैं शरीर में जो आगे जाके पेट संबंधित या दिमाग से संबंधित बीमारियां उत्पन्न करते हैं। हार्ट डिजीज़ का बहुत बड़ा रीज़न ये है कि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं और उनको एक्सप्लोर भी नहीं कर रहे हैं, एक्सपोज भी नहीं कर रहे हैं। तो आज आप एक बहुत ही विशेष पद्धति से शिव पूजन करें तो भगवान शिव जी भी प्रसन्न होंगे और चंद्र ग्रह का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा और इन समस्याओं से आप बाहर आएंगे। इसके लिए आज आप शिवालय में चांदी का एक तार लेके जाएं, एक मोती लेके जाएं असली, सवा किलो चावल, दही, दूध, मिश्री, सफेद चंदन, सफेद वस्त्र, असली शंख, असली शंख यानी जो बजता हो, और नित्य के पूजन की सामग्री जो आप रोजाना लेके जा रहे थे वो सब लेके शिवालय जाएं। सबसे पहले नित्य की तरह शिव परिवार का पूजन करें, गंगा जल युक्त जल से, दूध से शिवलिंग का अभिषेक करें और फिर जो सभी वस्तुएं आप लाए थे वो महादेव को अर्पित करें और उनसे प्रार्थना करें कि चंद्र ग्रह की पीड़ाओं से हमें मुक्ति दिलाएं और शुभ फलों में वृद्धि करें। इसके बाद में आप चार माला इस मंत्र का जाप करेंगे। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम एम क्लीम सोमाय नमः, ओम एम क्लीम सोमाय नमः। इसके बाद में सोलह माला आप बीज मंत्र का जाप करें जो इस प्रकार है। ओम श्राम श्रीम श्रोम सह चंद्रमसे नमः, ओम श्राम श्रीम श्रोम सह चंद्रमसे नमः। इस प्रकार से सोलह मालाओं का जाप करें और अंत में एक माला आप चंद्र गायत्री का जाप करें। चंद्र गायत्री इस प्रकार होती है। ओम भूर्भुवः स्वः अमृतागाय विद्महे कलारूपाय धीमहि तन्नो सोमो प्रचोदयात्। इसे फिर से समझते हैं। ओम भूर्भुवः स्वः अमृतागाय विद्महे कलारूपाय धीमहि तन्नो सोमो प्रचोदयात्। एक माला का जाप करें, प्रणाम करें मन से चंद्रदेव को और महादेव को। इस प्रकार के चंद्र ग्रह की सामग्री के शिव समर्पण और चंद्र ग्रह के जाप से आज श्रावण सोमवार पर आपको अमोघ फल प्राप्त होगा और ग्रह जनित पीड़ाओं से निश्चित रूप से आप मुक्त हो जाएंगे। आप करके देखिए, चंद्रमा की पीड़ाओं से निश्चित रूप से आपको आराम आएगा। दर्शकों, आज श्रावण का प्रथम सोमवार है और इस दिन का व्रत, पार्थिव शिवलिंग पूजन, रुद्राभिषेक अनंत फलदायी होता है। इसलिए आप सभी जन आज से सोमवार के व्रत करना शुरू कर सकते हैं। और ये भी एक तथ्य है कि जो लोग श्रावण में नित्य पूजन नहीं कर सकते हैं उन्हें सोमवार के पूजन तो अवश्य करना चाहिए। सिर्फ सोमवार का पूजन भी कर रहे हैं तो भी महादेव की कृपा आपको मिल जाएगी। इसके लिए आज पंचोपचार से शिव परिवार का पूजन करें, साथ ही आप रुद्री पाठ कर सकते हैं या सुन सकते हैं, या फिर पंचाक्षरी मंत्र यानी नमः शिवाय के साथ ही शिव जी का अभिषेक अवश्य करें। अभिषेक इस प्रकार से करें कि भवन, वाहन, भूमि के इच्छुक है वो मिश्री मिले हुए दही से अभिषेक करें।
आर्थिक उन्नति के जो इच्छुक है वो गन्ने के रस से अभिषेक करें। असाध्य रोग से पीड़ित हैं तो वो कुशोदक से यानी कुश मिले हुए जल से अभिषेक करें। वंश वृद्धि के लिए गौ माता के दूध और घी से अभिषेक करें और इससे आपको स्वास्थ्य लाभ भी होगा। और शक्कर मिला हुआ दूध अगर आप अभिषेक में प्रयोग करते हैं तो मधुमेह, प्रमेह जैसे रोगों में आपको आराम आता है। तीर्थ जलों से अगर आप अभिषेक करते हैं, यानी कम से कम तीन तीर्थों का एक साथ मिला हुआ जल हो, ऐसा अभिषेक करने से आध्यात्मिक गति मिलती है। यानी अध्यात्म में अगर किसी स्टेज पे आके आप रुक गए हैं तो वहां से आगे की गति आपको मिल जाती है। ऐसे ही शहद से अभिषेक करने पे स्वास्थ्य लाभ होता है, साथ ही साथ हमारे कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ही अच्छे हो जाते हैं। शीतल गंगा जल और कच्चे दूध से अभिषेक करने से मानसिक शांति मिलती है, डिप्रेशन, एंजाइटी, अवसाद से मुक्ति मिलती है। तो आप इस प्रकार से शिव पूजन करें और इसका पूरा पूरा लाभ उठाएं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो दर्शकों, ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपकी समस्याओं का अंत भी कर रहे हैं। चंद्रमा ग्रह के प्रबल आपको उपाय मिल रहे हैं जिनसे आपके जीवन में एक बहुत ही सुकून शांति आएगी। आपकी जन्म पत्रिका में चंद्रमा प्रबल होंगे, दोषों की शांति होगी। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक काव्य पालीवाल जी की जयपुर से। 7 मई सन 2016 का इनका जन्म है, तीन बज के दस मिनट सुबह जयपुर। प्रश्न किया है, भविष्य में पढ़ाई क्या करेंगे ये बताएं और करियर क्या बनेगा। इनके माता पिता ने जन्म पत्री भेजी है। देखिए, काव्य की कुंभ लगन की पत्रिका है जिसमें शनि और मंगल दशम भाव में युति किए हुए और इसके साथ साथ ही मंगल की नवमांश कुंडली में स्थिति दर्शा रही है कि काव्य गणित और टेक्निकल शिक्षा में बहुत ही ज्यादा विशेष रुचि लेगा और सेना, पुलिस, न्यायिक सेवा या प्रशासनिक सेवा या फिर बैंकिंग में सरकारी नौकरी प्राप्त करेगा, यानी उच्च पद प्राप्त होंगे या तो डिफेंस में या बैंकिंग में। चंद्रमा और पंचमेश अस्त होने से इस बच्चे की आगे जाके निर्णय क्षमता बिल्कुल अच्छी नहीं होगी, डिसीजंस अपने खुद अच्छे से नहीं ले पाएगा। तो अच्छा ये रहेगा कि अभी से बालक को भगवान शिव जी, भगवान श्री राम की पूजा उपासना शुरू करवा दीजिए और जब 15 वर्ष की आयु हो जाए तो फिर एक अच्छा सा पन्ना और एक व्हाइट ओपल अवश्य पहनाइएगा, जिससे आगे का जीवन सुखद हो जाए। बुध और शुक्र के जाप करवा लेने से बच्चे के भाग्योदय में सहायता प्राप्त होगी। तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने की, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि आप जब हमारे बताए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण हो और आपकी मनोकामना पूर्ति अवश्य हो। साथ ही साथ एक निवेदन है कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में अवश्य कीजिए और ये जो साक्षात प्रकट प्रकृति भगवती है हमारे सामने, इनकी सेवा अवश्य कीजिए। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज के हमारे दिन को हम और भी खूबसूरत कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, हम सभी की जिंदगी में कोई ना कोई चैलेंज तो होता ही है। ऐसे में हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की जो हम रीडिंग करते हैं उससे हम डिवाइन गाइडेंस लेकर जानते हैं कि उस चैलेंज से हम ओवरकम किस तरीके से कर सकते हैं, आज के दिन हमें क्या कार्य करने चाहिए और क्या करने से हमें बचना चाहिए। और दोस्तों, आपका रीडिंग आपकी कौन सी होने वाली है, कौन सा होगा आपका मूलांक, अगर आपने हमारे कार्यक्रम को नया ही ज्वाइन किया है तो एक उदाहरण देकर आपको समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 17 यानी कि 17, तो एक और सात को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर आठ, तो आठ होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है आपकी 10 जुलाई 2023 और आज की तारीख का जो जोड़ है नंबर एक, तो कहीं ना कहीं सूर्य का अंक है और सूर्य जो है वो हमारी सोल को रिप्रेजेंट करते हैं। और दोस्तों, आपको पता है जो सन है वो हमारी लाइफ में हमारा कम्युनिकेशन, हमारा प्रेजेंटेशन, हमारे काम करने का तरीका और साथ ही साथ जिस भी फील्ड में हम काम कर रहे हैं उसमें हमारा प्रभाव उन हर चीज़ों को जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर हम अपनी सोल की बात करते हैं, अपने सन की बात करते हैं, तो जितना ज़्यादा पावरफुल हमारी सोल होगी उतने ही ज़्यादा कहीं ना कहीं हमारा जो कार्य है वो बेहतरीन होगा। और अपनी अंतरात्मा की, अपनी आत्मा के मजबूत होने का तो ये भी बहुत आवश्यक है, क्योंकि ऐसी बहुत सारी जगहों पर ये मेंशन्ड है, बहुत सारे योगियों ने, बहुत सारे संतों ने, साधकों ने इस बारे में व्याख्या भी की है कि जितनी अधिक हमारी सोल शक्तिशाली होती है उतना ही अधिक वो बाहरी नकारात्मक इन्फ्लुएंस से अपना बचाव कर सकती है, सुरक्षित होती है। तो आइए दोस्तों, बिना देर के अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए एंजल्स और एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 10 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमें गाइड किया जा रहा है डायरेक्शन गार्डियन का कार्ड है। आज आपको कहा जा रहा है कि आज आपकी लाइफ में एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी जहां पर आपको किस रास्ते जाना है ये आप निर्धारित कर पाएंगे। अगर हम बात करते हैं आपके व्यवसाय की या हम बात करते हैं आपके जॉब में परिवर्तन की, तो जो भी कुछ चेंज आप लाना चाहते हैं, अपने आप को जिस भी तरीके से आप अपडेट करना चाहते हैं, अपग्रेड करना चाहते हैं, उसके लिए आज आपको वो मौका मिल रहा है। तो अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप उस मौके को ग्रैब भी करते हैं या नहीं। तो कुल मिला के आपको गाइड किया जा रहा है कि आज का दिन आपको बहुत समझदारी से बिताना है और बहुत सोच समझकर अपना निर्णय लेना है, किसी के भी दबाव में आकर नहीं। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 10 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमको कहा जा रहा है, स्नेक का कार्ड है, आप पास्ट में जीना बंद कर दीजिए। आप पहले क्या थे, पहले क्या करके आए हैं, पहले आप किस मुकाम पर थे, वो हर चीज़ पास्ट है। आप आज जो हैं अपने आज के ऊपर आपको काम करना है सो that कि आपका जो भविष्य है वो बेहतर हो। तो आपको क्या करना है, अपनी पुरानी चीज़ों को, पास्ट की चीज़ों को छोड़ देना है। अगर आपको कोई व्यक्ति ठीक नहीं लगता रहा है, आपने उससे अगर किसी प्रकार का आपका मतभेद हुआ है या किसी ने आपके साथ गलत किया है, आप उसे माफ़ नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको डिवाइन क्या कह रहे हैं, छोड़ दीजिए, मूव ऑन करिए, अपनी ग्रोथ के लिए मूव ऑन करिए। आप किसी को माफ़ करते हैं तो उस व्यक्ति के लिए केवल नहीं कर रहे हैं, बल्कि खुद के लिए कर रहे हैं। आप खुद को हल्का कर रहे हैं उसकी ऊर्जाओं से। तो आपको क्या करना है कि अपनी जो भी पास्ट की चीज़ें जो आपको उलझा रही हैं, अटका रही हैं, आपकी आगे बढ़ने में बाधा हैं, आज आपको अपने आप को उनसे पूरी तरह से मुक्त कर देना चाहिए। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 10 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है अर्थ गार्डियन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है आपका दिन आज का बहुत अच्छा है, बहुत आपको जो है लोगों की तारीफें सुनने को मिल सकती हैं। आपने जो भी कार्य किया था उससे आपको बहुत लगेगा कि आज मैं सातवें आसमान पर हूँ। तो आज की एनर्जी आपकी बहुत अच्छी है, लेकिन साथ ही साथ आपको कहा जा रहा है कि आगे इस पद को, इस सफलता को बरकरार बनाए रखने के लिए आपके पैर जो हैं वो ज़मीन पर होना भी उतने ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। अपने ईगो से बचें, फेक ईगो से बचें। और आपको क्या करना है कि आपको ग्राउंडिंग करना है। जितने ज़्यादा आपकी ग्राउंडिंग मजबूत होगी उतनी ही आपकी ग्रोथ अच्छी होगी। अब ग्राउंडिंग के लिए आप क्या कर सकते हैं, ग्राउंडिंग के लिए आप इस चीज़ को स्वीकार करें कि कोई भी समय जो है वो एक जैसा नहीं होता है। अगर अप है तो डाउन भी होगा, डाउन है तो अप भी होगा। तो कुल मिला के एक तो आपको न्यूट्रल रहना है, डिटैच रहना है। दूसरा, आप नंगे पैर आज घास पर ज़रूर चलें, प्रकृति के साथ थोड़ा समय ज़रूर बिताएं और अगर संभव हो सके तो ऐसे किसी पेड़ को आप हग करें और थोड़ा सा अपना जो भी आपकी जो तारीफ हुई है, जो भी आपकी चीज़ें हैं जिससे कि आप बहुत हाई फील कर रहे हैं, वो सारी की सारी चीज़ें आप उस पेड़ से कहें। अगर आप किसी भी तरीके से परेशान हैं तो भी आप ऐसा करें, आप देखेंगे कितनी जल्दी आपको रिलीफ मिलेगा और आप बहुत अच्छे से ग्राउंडेड हो पाएंगे, मजबूत हो पाएंगे। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 10 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें कहा जा रहा है, हंटर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको क्या करना है कि जो भी कोई आपके भीतर का डर है, आज आपको ना उसके बारे में बात करनी है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप डिस्कस नहीं करते हैं, ना अपने फ्रेंड्स से ना फैमिली से। अगर आपको ये कहा जा रहा है अगर आप ऐसा ही करेंगे तो कहीं ना कहीं आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, बल्कि भीतर ही भीतर आपको कुढ़न होगा। तो आपको कहा जा रहा है कि अपनी चीज़ों को कहना सीखें। कोई बात नहीं, शब्द पूरी तरह नहीं मिल रहे हैं, it's okay, लेकिन अगर आपको कोई दोस्त होगा तो वास्तविकता में आपको समझ पाएगा। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 10 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, ऑटमन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा सा आज के दिन आपको रेस्ट करना ज़रूरी है। जो भी कुछ आपने काम आप कर रहे हैं, जो भी भाग दौड़ आप कर रहे हैं, अपने स्वास्थ्य का आपको आज ख्याल रखना है। आप किसी भी फील्ड से क्यों ना हो, आप एक चाहे गृहिणी ही क्यों ना हो, लेकिन आज के दिन आपको रेस्ट करना ज़रूरी है। जो भी आपकी पास्ट एक्टिविटीज़ हैं उनसे थोड़ा सा आप ब्रेक लें। अगर आप जॉब करते हैं, अगर आप पूरे दिन भर की छुट्टी नहीं ले सकते हैं तो कुल मिला के जब आप घर पहुंचते हैं तो आधा घंटा एक घंटा खुद को दें, खुद की केयर करें, अपने हेल्थ का ध्यान रखें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो हेल्थ वाइज कुछ इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं, जिसमें मसल्स पेन और पैर से जुड़ी तकलीफ, कमर से जुड़ी तकलीफ आपको हो सकती है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 10 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमको कहा जा रहा है, एल्डर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि अभी तक जिस पैटर्न पर आप काम करते आ रहे हैं, या आपके परिवारजन, या आप कोई भी जॉब करते हो, या आपके बिजनेस करते हो, और जो पुराना ढर्रा रवैया चला आ रहा है, आज आपको उससे हटकर काम करना होगा। आज आप जो भी कुछ करें वो ओल्ड पैटर्न नहीं होना चाहिए, किसी पैटर्न का रिपीटेशन नहीं होना चाहिए। ऐसा करने पर जो फिर रिजल्ट है ना, फिर वो भी वैसे ही मिलते हैं। अगर आपको सकारात्मक रिजल्ट चाहिए, आपको ग्रोथ चाहिए, तो आपको अपनी प्लानिंग्स, अपने पैटर्न्स में भी तो ग्रोथ लाना होगा, खुद को भी तो अपडेट करना होगा। तो कुल मिला के आज का जो दिन है वो थोड़ा डिफरेंट करने का है, पुराने ढर्रे से हटकर कुछ नया करने का है, क्रिएटिव करने का। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें हमारे एंजल्स एंड सिस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 10 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमें कहा जा रहा है, एल्डर का कार्ड है, आज के दिन आपको ऐसा कोई भी कार्य नहीं करना है जो कि पुराने ढर्रे की तरह चला आ रहा है। अगर आप अपनी सक्सेस से संतुष्ट नहीं हैं, अगर आप अपनी लाइफ से हैप्पी नहीं हो पा रहे हैं, तो आप उसके प्रॉज एंड कॉन्स निकालिए कि आप किस तरीके से काम कर रहे हैं, किस पैटर्न पर काम कर रहे हैं और उसका रिजल्ट आपको क्या मिल रहा है। तो थोड़ा सा अपने काम करने के तरीके में, अपने दृष्टिकोण में आज आपको बदलाव लाना जरूरी है, जिस प्रकार की सफलता आप अर्जित करना चाहते हैं। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 10 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें कहा जा रहा है स्टैग का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, बहुत यंग एनर्जीज हैं। ऐसे में आपको अपने आप पर भरोसा रखना चाहिए, अपने टैलेंट पर भरोसा रखना चाहिए। हो सकता है कि आपको आज एक नई अपॉर्चुनिटी अपने ऑफिस में मिल जाए, एक नई रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको मिल जाए, आपको टीम का लीडर बना दिया जाए, आपको कुछ प्रोजेक्ट्स दिए जाए अपने कंप्लीट करने के लिए। अगर आप एक विद्यार्थी हैं तो क्लास का मॉनिटर भी आपको बनाया जा सकता है। तो कुल मिला के आज का जो दिन है वो नई अपॉर्चुनिटीज को हाथ में लेने का है, साथ ही साथ अपने टैलेंट पर भरोसा भी करने का है और आगे बढ़ने का है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 10 जुलाई 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है मून का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन मून के साथ आप बहुत ज़्यादा कनेक्शन महसूस करने वाले हैं। आपकी आज की साइकिक पावर, आपकी इंट्यूशन पावर बहुत हाई रहने वाली है। कहीं ना कहीं जो कुछ चीज़ों का पूर्वाभास आज आपको हो सकता है, या आज आपके समक्ष ऐसी कोई घटना घटी तो आपको लगे अरे ये तो मैंने पहले देखी हुई है, ऐसा लग रहा है जैसे मेरे साथ पहले हो चुकी है, या जिस कहीं आप किसी नई जगह पर जाए आप कहें कि मुझे लग रहा है कि मैं तो इस जगह पहले आ चुकी हूँ, या इस व्यक्ति से मेरी मुलाकात पहले हो चुकी है, तो कुल मिला के इस तरह की कोई एक्टिविटी आज आपके समक्ष हो सकती है। साथ ही साथ अगर आप किसी नए प्रोजेक्ट को लेकर काम करना चाहते हैं, किसी नए व्यक्ति के साथ जुड़ के काम करना चाहते हैं, तो आपके इंट्यूशंस जो हैं वो आपको सही गाइडेंस आज देंगे। कहीं ना कहीं आपकी जो इंट्यूशन पावर है वो आपको सही रास्ता दिखाएगी, तो आप उसको फॉलो अवश्य करें। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, हमेशा स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।